नमस्कार, मैं Praveen bajpai अपने YouTube channel math Praveen Bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। थंबनेल से देख के आपको पता चल गया होगा कि आज के इस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। जी हां, आज हम बात करेंगे S S C M T S दो हज़ार बीस टीयर वन की cutoff के बारे में कि टीयर वन की आपकी जो cutoff है वो कितनी क्या रह सकती है। जैसा कि आपको पता है कि आपकी आंसर की आ चुकी है, आपने अपने मार्क्स चेक कर लिए। अब आप ये जानना चाहते हैं कि कितने नंबर पे आप सेफ होंगे, कितने नंबर होने पे आपको टीयर टू देने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो हम cutoff का एनालिसिस करेंगे वो डिटेल में करेंगे, क्योंकि हमने वो सारे फैक्टर को यहाँ पे ले लिया है जो आपकी cutoff को अफेक्ट कर सकते हैं। और इतना मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि जितनी भी वीडियोज़ आपने यूट्यूब पे देखी हैं उनमें सबसे बेहतर और सबसे सटीक जो एनालिसिस है वो हम आपको देने वाले हैं और आपका जो cutoff है वो इसी के आसपास आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बस एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपको बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि जो जो फैक्टर मैंने आपको यहाँ पे बताए हैं वो सारे आपको समझना बहुत ज़रूरी है। और अगर इन फैक्टर्स को आप भी कंक्लूड करेंगे तो कहीं ना कहीं आप भी cutoff का प्रेडिक्शन कर सकते हैं, बहुत ईजिली कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, तभी आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आने वाली हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि cutoff जो है, किसी भी एग्जाम का अगर आप cutoff प्रेडिक्ट कर रहे हो तो वो मेनली कितनी चीज़ों पे अफेक्ट करता है। देखिए, किसी भी एग्जाम का अगर आपको cutoff निकालना है तो वो मेनली चार ही चीज़ों पे डिपेंड करता है। सबसे पहले कि उस एग्ज़ाम में अटेंडेंस कितनी रही, कितने स्टूडेंट ने फॉर्म भरा, वो एक अलग बात है, लेकिन कितने बच्चे एग्ज़ाम में अपीयर हुए ये एक बहुत ही ज़रूरी बात है। उसके अलावा उस एग्ज़ाम का डिफ़िकल्टी लेवल कितना है, क्योंकि ये भी cutoff को कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छे तरीके से अफेक्ट करता है, क्योंकि जितना टफ एग्ज़ाम होगा कहीं ना कहीं cutoff जो है उतनी ज़्यादा अफेक्ट होगी। उसके अलावा नंबर ऑफ वैकेंसीज़ कितनी है, क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं इसका भी cutoff से डायरेक्ट लिंक है। ये सारे फैक्टर ऐसे हैं कि इनको अगर आप अवॉइड करेंगे तो कहीं ना कहीं एक सही रिजल्ट पे आप नहीं पहुंच सकते। उसके अलावा प्रीवियस ईयर में इस जो एग्ज़ाम की जो हम cutoff निकाल रहे हैं उसकी cutoff कितनी रही है, उसके बेसिस पे हम कहीं ना कहीं अनुमान लगाते हैं कि cutoff आपकी कितनी जाएगी। तो अगर हम बात करें सबसे पहले पॉइंट की कि अटेंडेंस कितनी रही, तो दो हज़ार बीस के एग्ज़ाम में जो आपकी अटेंडेंस रही है, अभी आर टी आई लगाई थी एक स्टूडेंट ने, तो उससे पता चला है कि टोटल जो बच्चे अपीयर हुए हैं एग्ज़ाम में वो पंद्रह लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ पचपन है, जबकि जो फॉर्म भरा था वो पैंतालीस लाख पैंतीस हज़ार इकहत्तर बच्चों ने फॉर्म भरा था, यानी कि पैंतालीस लाख स्टूडेंट ने फॉर्म भरा था और पंद्रह लाख आपकी अटेंडेंस रही, यानी कि तैंतीस चौंतीस परसेंट आपकी अटेंडेंस इस बार रही है। तो कहीं ना कहीं ये भी एक बहुत बड़ा मेजर रोल प्ले करेगा आपकी कट ऑफ में। और कट ऑफ जो प्रीवियस ईयर है उससे कहीं ना कहीं आपकी जो है फाइनल, देखो यहाँ पे एमटीएस का जो एग्ज़ाम है इसमें फाइनल ही कट ऑफ आपका सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। टीयर वन की कट ऑफ कितनी किया जाती है वो एक अलग मैटर है, लेकिन आपको अगर फाइनल जॉब चाहिए तो कहीं ना कहीं उसकी जो कट ऑफ है वो दो हज़ार उन्नीस की कट ऑफ से कम ही जाएगी, ठीक है। तो अटेंडेंस एक पहला मेजर रोल प्ले करेगा यहाँ पे। अटेंडेंस प्रीवियस जो अगर हम दो हज़ार उन्नीस की बात करें तो उसमें कम से कम उन्नीस लाख से ज़्यादा लोग जो थे एग्ज़ाम में अपीयर हुए थे और इस बार आपके पंद्रह लाख जो हैं, पंद्रह लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ पचपन जो स्टूडेंट हैं वो एग्ज़ाम में अपीयर हुए हैं। इसके अलावा पॉइंट नंबर दो की अगर हम बात करें डिफ़िकल्टी लेवल, तो इस बार जो आपका एग्ज़ाम हुआ है वो वो काफ़ी अच्छा है। मतलब एसएससी ने क्या किया है इस बार, चाहे सीएचएसएल का एग्ज़ाम हो, चाहे सीजीएल का एग्ज़ाम हो, एमटीएस का एग्ज़ाम हो, उन्होंने डिफ़िकल्टी लेवल को मेंटेन करके रखा है। ऐसा नहीं है कि जो स्टूडेंट के मार्क्स हैं उनके बीच में चालीस चालीस नंबर का डिफरेंस हो, ऐसा नहीं है। अगर डिफरेंस है भी तो वो मैक्सिमम दस से ग्यारह नंबर का डिफरेंस है जो ईजी शिफ्ट है और जो हार्ड शिफ्ट है उनके बीच में। और इससे पहले ये चालीस चालीस नंबर का डिफरेंस आपका हुआ करता था। तो यहाँ पे क्या है कि नॉर्मलाइजेशन का स्टूडेंट को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बेनिफिट यहाँ पे नहीं मिलेगा। और अगर हम बात करें यहाँ पे डिफ़िकल्टी लेवल की, तो दो हज़ार उन्नीस में जो आपके पेपर आए थे वो उतने ज़्यादा एमटीएस के पेपर जो थे वो उतने स्टैंडर्ड नहीं थे। अगर जीएस की बात करें तो वहाँ पे मतलब चार पाँच महीने पुरानी जीएस पूछी गई थी। मैथ्स की अगर बात करें तो मैथ्स में भी क्वेश्चन ऐसे थे कि आप इजीली कर सकते थे। लेकिन इस बार क्या है, इस बार जीएस जो सेक्शन है वो भी काफ़ी अच्छा पूछा गया। फिर और मैथ्स की अगर हम बात करें तो मैथ्स भी मॉडरेट लेवल का पूछा गया। अगर हम एमटीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो मैथ्स जो था वो भी ठीक ठाक था। उसके अलावा कुछ शिफ्ट में आपका रीजनिंग भी अच्छा आया है। और इंग्लिश की अगर बात करें तो इंग्लिश चाहे सीएचएसएल का आपने एग्जाम दिया हो, सीजीएल का दिया हो, एमटीएस का दिया हो, एसएससी ने इंग्लिश ऐसा पूछा है कि अगर आपने पढ़ा है तो आप अच्छा स्कोर कर लेंगे। ओवरऑल अगर हम डिफिकल्टी लेवल की बात करें तो काफ़ी अच्छा इस बार एग्ज़ाम हुआ है और इस बार जो इजी शिफ्ट है और हार्ड शिफ्ट है उसके बीच में आपको इतना वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अभी मैंने कुछ एनालिसिस भी किया है, मैंने अपने चैनल पे भी सर्वे करा है, उसके अलावा और भी जो चैनल हैं उनका भी मैंने जो उन्होंने कम्युनिटी में पोस्ट किया उससे भी मैंने डाटा कुछ कलेक्ट किया है ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि स्टूडेंट के एवरेज जो मार्क्स हैं वो कितने आ रहे हैं आफ्टर आंसर की। तो उस चीज़ को आप देख लीजिए तो आपको डिफिकल्टी लेवल का और अच्छे तरीके से अंदाज़ा हो जाएगा। तो पहले मैं आपको अपने चैनल का ही डाटा दिखाता हूं। मैंने अपने चैनल पे कम्युनिटी में पोस्ट किया था कि एमटीएस की आंसर की देखने के बाद आपके कितने नंबर आ रहे हैं। तो देखो यहाँ पे अठारह सौ से ज़्यादा जो बच्चे हैं उन्होंने इस पोल में पार्टिसिपेट किया। तो पचास से साठ के बीच में मार्क्स करने वाले स्टूडेंट बाईस परसेंट हैं, साठ से सत्तर स्कोर करने वाले जो स्टूडेंट हैं वो पच्चीस परसेंट हैं। उसके अलावा सत्तर से अस्सी स्कोर करने वाले बच्चे जो हैं वो चौंतीस परसेंट है।
अस्सी से नब्बे स्कोर करने वाले दस परसेंट हैं और नब्बे प्लस वाले जो हैं वो नौ परसेंट है। तो यहाँ पे अगर आप नंबर ऑफ स्टूडेंट जो ज़्यादा रेंज में मार्क्स जो ला रहे हैं वो हैं आपके साठ से सत्तर और सत्तर से अस्सी, इसी के बीच में आपके मार्क्स जो हैं वो आ रहे हैं, ठीक है। यानी कि जो एवरेज आपका स्कोर है वो इसी के बीच में आपका लाई करता है। कुछ और मैं आपको पोल दिखाता हूँ। देखिए एक और चैनल का पोल है, इसमें नौ सौ इक्यावन कैंडिडेट ने पार्टिसिपेट किया है। यहाँ पे देखो अस्सी प्लस स्कोर करने वाले हैं पंद्रह परसेंट, पचहत्तर से अस्सी स्कोर करने वाले हैं तेरह परसेंट, सत्तर से पचहत्तर स्कोर करने वाले हैं चौदह परसेंट और पैंसठ से सत्तर स्कोर करने वाले हैं चौदह परसेंट, साठ से पैंसठ स्कोर करने वाले हैं तैंतालीस परसेंट। यानी कि साठ से पैंसठ वाले जो बच्चे हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। तो यही मान के चलिए कि एवरेज जो इस बार रहा है वो कुछ इस तरीके का रहा है। मतलब ऐसा नहीं है कि लोगों के नब्बे नब्बे नंबर आए हों, पचानवे पचानवे नंबर आए हों, तो ऐसा नहीं है। इस बार जो एवरेज जो स्टूडेंट के मार्क्स है वो साठ से लेकर के पचहत्तर के बीच में एवरेज स्टूडेंट के मार्क्स ज़्यादातर आए हैं। जो अच्छे पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके मार्क्स इसी के बीच में आपको मिलेंगे। उसके अलावा मैं आपको और भी दिखा देता हूँ जो मार्क्स का सर्वे स्टूडेंट का किया गया है कि इजी शिफ्ट और हार्ड शिफ्ट के हिसाब से स्टूडेंट के जो मार्क्स हैं वो कैसे कैसे आ रहे हैं। तो उससे आपको कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इन सब चीज़ों को जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब देखिए यहाँ पे हार्डेस्ट और ईजीएस्ट शिफ्ट में जो स्टूडेंट के मार्क्स आए हैं उनका सर्वे है। आप लोग देख पा रहे होंगे कि किस तरीके से स्टूडेंट के मार्क्स आए। अगर हम हार्डेस्ट शिफ्ट की बात करें तो आप शिफ्ट वाइज देख सकते हैं, मैंने इससे पहले भी आपको दिखाया है। देखो छाछठ पॉइंट टू सेवन मार्क्स हैं, उसके अलावा चौदह अक्टूबर की शिफ्ट में छाछठ पॉइंट सिक्स नाइन मार्क्स हैं। इस तरीके से अगर आप मैक्सिमम स्कोर देखो तो seventy seven point eight four है, यानी कि ईजियर शिफ्ट का जो स्कोर है वो seventy seven point eight four है और जो आपका हार्डेस्ट शिफ्ट है उसका जो स्कोर है वो sixty six point two seven है। तो इसके बीच में अगर आप डिफरेंस देखोगे तो ग्यारह नंबर का ईजी और हार्ड शिफ्ट के बीच में डिफरेंस है। तो कहीं ना कहीं ये एग्ज़ाम को कठिन बनाता है और कहीं ना कहीं इस बार जो आपका एग्ज़ाम हुआ है उसका जो डिफ़िकल्टी लेवल आया है वो उसे हम मॉडरेट कह सकते हैं कि स्टूडेंट के जो अच्छे स्टूडेंट हैं उनके जो मार्क्स हैं वो भी आपके, मतलब ये मान के चलो कि साठ से पचहत्तर की रेंज में आपके मार्क्स ज़्यादातर स्टूडेंट के आए हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक मेजर रोल प्ले करेगा आपकी कट ऑफ में। तो ये सारा डाटा आपने जान लिया कि स्टूडेंट के जो ज़्यादातर स्टूडेंट हैं उनके मार्क्स जो हैं वो किस रेंज से किस रेंज के बीच में आ रहे हैं। अब अगर हम बात करें अगले फैक्टर की, जो कि है आपका नंबर ऑफ वैकेंसीज़ का। नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की अगर बात करें तो देखो दो हज़ार उन्नीस में जो वैकेंसी थी, जब टीयर वन का रिजल्ट आया था तो सात हज़ार कुछ वैकेंसी थी। उसके बाद क्या हुआ, वैकेंसी आपकी बढ़ गई और नौ हज़ार से कुछ ज़्यादा आपकी वैकेंसी हो गई थी, ठीक है। और अगर हम इस बार वैकेंसी की अगर बात करें तो अभी स्टूडेंट ने रिसेंटली आर टी आई लगाया तो उसमें वैकेंसी का एस एस सी ने जवाब नहीं दिया। अभी वैकेंसी का कोई डाटा एस एस सी के पास नहीं है, लेकिन ये अनुमान है कि वैकेंसी जो है वो दो हज़ार उन्नीस से तो कम नहीं रहेंगी। दो हज़ार उन्नीस के आपका इक्वल ही डाटा यहाँ पे वैकेंसी का रहने वाला है, ठीक है।
अब बात करते हैं अगले फैक्टर की, जो कि आपका प्रीवियस ईयर का कट ऑफ। प्रीवियस ईयर का कट ऑफ कितना गया था, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तभी कहीं ना कहीं आप एक जो ऑथेंटिक एनालिसिस है वो आप कर पाएंगे। ये आप लोग S S C M T S दो हज़ार उन्नीस का कट ऑफ देख पा रहे होंगे। You are का cut off sixty seven point eight, O B C का sixty six point seven, S C का कट ऑफ सिक्सटी सिक्स, S T का cut off fifty four point nine. Final अगर बात करें तो final cut off you are का गया था eighty five point four, O B C का एट्टी फाइव, ई डब्ल्यू एस का eighty three point eight, S C का कट ऑफ एट्टी थ्री, S T का कट ऑफ सेवेंटी सेवन। अगर हम डिफरेंस की बात करें कि टीयर वन जो बच्चे क्वालिफाई हुए थे उसके बाद फाइनल जिन्होंने सिलेक्शन लिया था उनके बीच में डिफरेंस कितना था, तो you are में जो डिफरेंस था वो अठारह नंबर का था, ओ बी सी में जो डिफरेंस था वो अठारह नंबर का था, एस सी में जो डिफरेंस था वो सत्रह नंबर का था, एस टी में जो डिफरेंस था वो बाईस नंबर का था। मतलब जिसने टीयर वन में sixty seven point eight score किया उसका फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ, यानी कि जिसने इतना स्कोर किया उसको कहीं ना कहीं जॉब मिल पाई। और यहाँ पे यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप फाइनल आपको जॉब चाहिए तो फाइनल के लिए आपको कितना स्कोर करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे सी एच एस एल exam और सी जी एल से ये इसलिए डिफरेंट है क्योंकि यहाँ पे टीयर वन में ही आपको मार्क्स लाने की अपॉर्चुनिटी मिलती है, बाकी टीयर टू सिर्फ आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है। तो मैक्सिमम जो स्कोर करेंगे आप वो यहीं से आपका डिसाइड होगा कि आपका फाइनल सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो ये आपका टीयर वन का जो दो हज़ार उन्नीस का डाटा है वो मैंने आपको दिखा दिया, टीयर वन का फाइनल का और उनके बीच में डिफरेंस कितना रहा। ये है आपकी S S C M T S दो हज़ार बीस टीयर वन की एक्सपेक्टेड कट ऑफ। अगर आप you are category से हैं तो आपकी जो कट ऑफ है वो सत्तर से बहत्तर नंबर के बीच में रह सकती है आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, ठीक है। ई डब्ल्यू एस की अगर बात करें तो अड़सठ से सत्तर के बीच में रह सकती है। ओ बी सी की कट ऑफ जो है वो अड़सठ से सत्तर के बीच में रह सकती है। एस सी की कट ऑफ जो है वो पैंसठ से अड़सठ के बीच में रह सकती है। एस टी की जो कट ऑफ है वो तिरसठ से पैंसठ के बीच में रह सकती है। ये जो मैंने कट ऑफ बताई है, मैंने एवरेज जिन बच्चों का एवरेज शिफ्ट में एग्जाम था उनके लिए ये कट ऑफ है। अब मान लेते हैं जिनका हार्ड शिफ्ट में एग्जाम था उनके लिए ये जो कट ऑफ है वो थोड़ा सा कम भी हो सकता है, दो तीन नंबर, ठीक है। ये आपका जो कट ऑफ है वो ओवरऑल मैंने जो एवरेज शिफ्ट में थे और जो इजी शिफ्ट में थे उनके लिए ये कट ऑफ है, वो भी नॉर्मलाइजेशन अप्लाई होने के बाद। इस बार जो नॉर्मलाइजेशन है, जो लोग बहुत कम कट ऑफ बता रहे हैं उनका कहीं ना कहीं प्रेडिक्शन मुझे ऐसा लगता है कि वो गलत है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन जो है इस बार उसमें आप ये देख लेना कि जो डिफरेंस आएगा वो पाँच से छः नंबर का डिफरेंस आएगा, ज़्यादा आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। मैक्सिमम जो डिफरेंस आएगा वो दस नंबर का आएगा, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में इतना ज़्यादा गैप इस बार नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि लगभग इक्वल सभी का जो लेवल है वो रखने का प्रयास किया गया। ये है आपकी S S C M T S दो हज़ार बीस की नॉर्मलाइजेशन अप्लाई होने के बाद आपकी कट ऑफ। तो जाहिर सी बात है कि अभी अगर आपके मार्क्स जो है वो इससे चार पाँच नंबर कम भी है तब भी आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, क्योंकि उसमें अभी आपका नॉर्मलाइजेशन जो है वो अप्लाई होगा। ये मैंने नॉर्मलाइजेशन अप्लाई होने के बाद आपकी जो कट ऑफ है वो बताई है और कहीं ना कहीं कट ऑफ आपको इसी के आसपास देखने को मिलेगी। तो अगर आपके जो मैंने कट ऑफ बताई है इससे अगर तीन दो तीन चार नंबर आपके कम है तब भी आपका कहीं ना कहीं सिलेक्शन होगा, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के बाद नंबर कुछ ना कुछ तो आपको बढ़ेंगे, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के बाद आपके नंबर कुछ ना कुछ तो यहाँ पे बढ़ेंगे। और जो हार्ड शिफ्ट वाले हैं वो यहाँ पे जो डिफरेंस है वो छः से सात नंबर का भी लेके चल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी कट ऑफ जो है वो रहने वाली है टीयर वन की। तो अगर आपके जो मैंने बताया दायरा उसके बीच में अगर मार्क्स आ रहे हैं तो आप टीयर टू आपको एग्जाम देने को मिलेगा। इसके बाद जो हम अगला प्रेडिक्शन करेंगे वो करेंगे फाइनल कट ऑफ के बारे में कि फाइनल कट ऑफ आपका कितना किया जा सकता है। मैं बस आपको यही कहना चाहता हूँ कि अगर आपके अच्छे स्कोर मतलब सत्तर प्लस अगर आपका स्कोर आ रहा है एमटीएस के एग्जाम में किसी भी कैटेगरी से, तो आपको अपने टीयर टू की प्रिपरेशन में लग जाना चाहिए, क्योंकि टीयर टू आपको जॉब दिलाएगा। और अगर आप टीयर टू एग्जाम को हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आज ही हमारे complete tier two P D F plus video course को ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स को ज्वाइन करने के बाद मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं टीयर टू जो एग्जाम है वो हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई करके आएंगे। अगर आपको इस टीयर टू कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आपको करना क्या है, six three zero seven one eight five six double nine इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, आपको इस कोर्स के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो उम्मीद है कि अगर आपने इस वीडियो को अंत तक देखा होगा तो जो भी डाटा, जो भी एनालिसिस मैंने आपके बीच में रखा, कहीं ना कहीं आप उससे सेटिस्फाई होंगे। तो करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।